इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Altoxim 50 LB Dry Syrup में दो सामग्रियां शामिल हैं, एक एंटीबायोटिक और एक प्रोबायोटिक। जबकि एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के संक्रमण की एक विस्तृत श्रृंखला को मारने में मदद करता है, प्रोबायोटिक एंटीबायोटिक को साइड इफेक्ट के रूप में पाचन समस्याओं को पैदा करने से रोकता है। यह आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करके ऐसा करता है। अपने बच्चे को Altoxim 50 LB Dry Syrup भोजन के साथ या उसके बिना दें। हालांकि इस दवा से पेट खराब होने का जोखिम कम होता है, लेकिन इसे भोजन के साथ देने से जोखिम और भी कम हो जाएगा। खुराक और अवधि संक्रमण के प्रकार और गंभीरता पर निर्भर करती है, इसलिए डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो वही खुराक दोबारा दें, लेकिन अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो दोहरी खुराक न दें। Altoxim 50 LB Dry Syrup से आपके बच्चे में कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इनमें उल्टी, दस्त, मतली, पेट दर्द और एलर्जी शामिल हो सकते हैं। आमतौर पर आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं। हालांकि अगर ये दुष्प्रभाव आपके बच्चे के लिए बने रहते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के डॉक्टर को रिपोर्ट करें। एलर्जी, हृदय की समस्या, रक्त विकार, जन्म दोष, वायुमार्ग की रुकावट, फेफड़े की विसंगति, जठरांत्र संबंधी समस्या, त्वचा विकार, यकृत हानि और गुर्दे की खराबी के किसी भी पिछले प्रकरण सहित अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा चिकित्सा इतिहास बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।